तो सबसे पहले हमारे पास है डासवोड एंड सबसे पहले आपको विबसाइट पर जाना है जो भी आपका विबसाइट हो फिक है विबसाइट को ओपिन कर लिए अभी तो अगर आपने कोई पोस्ट लिखा है कर लिए यहां पे आपको दिकेगा यांप सक्षण इस साइट करणा है इसे कट कर लेना है तो चलि हमने कट कर लिया यहां पर गुगल पर search करना तो जैसे यह आप search console search करोगे पॉस्ट में आजाएगा option search console का तो यहाँ पर उस्टार्ट करना यहाँ पर जैसे तर्ट्नव के बतन पर click करोगे यहाँ पर देखो हमारा ओल्रीडी एड है अगर आपका एड नहीं है तो आपका कैसा सू करेगा चलिए मैं आपको ग्यूस्ट में open करके दिखा देता हूँ तो यहां पे देख सकते हैं हमने ग्यूस्ट का option open कर लिया है और यहां पे आपको search करना पड़ेगा search console ठीक है आपको कैसे सो होगा उसके बारे मैं बता रहा हूँ जैसे आप search करोगे search console यहां पे कुछ इस तरीके से आपको डासबोर्ट सो होगा ठीक है अभी यहां पे तो mail id मांगेगा इस चली ठोड़ा ठीक है इसमें आते हैं और यहां पे देखो आपको सेमी चीज़ दिखेगा जैसे आप search console पे क्लिक करोगे यहां पे आपको करना है add a property ठीक है एक प्रोपर्टी को आपको add करना है तो add करने के लिए क्या करना होगा आपको नीचे आना है और settings में सुवैस यहां पे देख सकते हो नीचे आएंगे आपको नहीं आना है अगर आपके पास already site है और दूसरा site करना चाहते तब आपको आना है ऐसे जैसे आप क्लिक करोगे search console पे तो यहां पे देखो आपको add property का option देखने को मिलेगा आप और भी प्रोपर्टी को यहां पे जो इंटरफेस दिखेगा जो आपने वहाँ से कट किया था उसको आपको यहां पे पेस्ट कर देना है एंड कंटीन्यू को बटन पर क्लिक करना है जैसे इंटर वेडिफाइट मेरा जो है एट वेडिफाइट हो चुका है लेकिन अगर आपका एट वेडिफाइट नहीं होता ह है तो आपको क्या करना है ठीग है तो हमने यहां पे प्रोपर्टी में आ चुके है और यहां पे देख सकते हैं हमारा आपको पर डेलोगी तो आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा यह जो सब्सक्राइब करने के बाद आपको कहां पर पेस्ट करना है तो आए डासबोड में चलते हैं अपना डासबोड में आजाना है इसके नीचे थीम फइल एडिटर मिलेगा इस पर आना है और हम यहां पर बीच में और तो मुझे पेस्ट नहीं करना है कैसे होता है तो अगर आप यह त्री डॉट है इस पे देखो एड साइट पे अगर किलिक करते हो यहां पर देखो डॉमैन है ठीक है इस पे अगर आप अपना डॉमैन डालोगे ना तो डैरेक्ट यह वरिफाइड हो जाता है जैसे हमारा सब तो सब्सक्राइड वेश्ट करना है तो आपको बगल वाले प्रॉमैन पर क्लिक करना है और किलिक करने के बाद करने के बाद इसकी में अब बताया बढ़ा आपको पेस्ट कर देगा जैसे यहां पर चुकर आपके पास सब मैंने कि आपको लिखने कापिटेक्स्त रिकोंड बैड़नी यह जो कंफोर्मेशन है इसरे सब कर सकते हैं अब यहां मेंगे सब्वेरिफाय पे उल्लिक करेंगे अगर आपके पास सब ढोमैन है मतलब एक डॉमेंग और यह होता थिक है यहां पर देख लेकिन अगर हम यहां पर लेटर करते हैं और यहां फिर देखो डायरेक्ट सब डोमेन कैसे वेरिफाय होता है तो देख सकते हैं यहां पर आते हैं और यहां पर हम अपना डालते हैं यहां पर कंटिन्यू पर किलिक करते हैं तो देख सकते हो और सीप अटो विरिफाइट क्यों हो गया क्योंकि यह सब डॉमैन है यहां पर लिखाओ वरिफिकेशन में फिर भी नहीं होता है तो आपको यहां पर सेटिंग में जाना है अगर अपका टैग यहां पर लगा देते हैं और हमने यहां पर लगा दिया है अब यहां पर लगाने के बाद क्या करना है आपको अब देख सकते हो हमारा जो यहां पर जो भी मैंने पोस्ट लिखा है वह यहां पर इंडेक्सिंग के लिए आ जाएगा यहां पर टेस्ट लाइफ यूरल पर किलिक करोगे यहां पर तोड़ा बेट करना पर सकता है लग बग 30 मिनट यहां फिर गंटे तक ठीक है उसके बाद जो साइट है गुगल पर दीखने लगेगा सर्च होने लगए अगर अब मैं आपको दिखा दूंग यहां पर दन है और यहां पर अपना वेब साइट डालता हूं ठीक है तो हमारे पास और भी विबसाइट है तो यहां पर नहीं हो चुका है तो देख सकते हैं मैंने यहां सब्सक्राइब कर लिए और यहां पर देखो नीचे आ चुका है यो यूरली जान गूगल मतलब गूगल पर सर्च कर सकते हो इससे गूगल पर मिल जाए गई है तो यहां पर जो भी चीजे थी मैंने आपको बता दिया है वीडियो इच्छा लगा हो तो लाइक से यहां पर इंडेक्स हो पाएगा ठीक है यहां पर देख सकते हो यह गूगल लिखा हुआ है और एस्पेक्टिंग कर रहे हैं यहां पर थोरा सा टाइम लेगा एक यह दो मिनट का मात टाइम लेगा और यहां पर आपका रिक्वेस्ट सक्सेस्फूल हो जागा उसके बाद य लाइब हो जाएगा लाइब दिखने लगेगा ठीक है तो मिलते लिए वीडियों तो तक के लिए वीडियों चलागा लाइक सेंद सब्सक्राइब कर लेना